जनपद हापुड़ के थाना simbhaoli पुलिस की सक्रियता से नकली शराब बनाने वाले गिरोह का भांडा फूट गया। पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार कर 36 अंग्रेजी शराब की बोतलें तथा नकली शराब तैयार करने में प्रयुक्त केमिकल, यूरिया, खाली बोतल, ढक्कन, होलोग्राम लेबल्स आदि बरामद किए हैं। पुलिस ने बताया कि आरोपी तस्करी कर शराब लाते थे और फिर केमिकल, यूरिया आदि मिलाकर भारी मात्रा में नकली शराब तैयार करते थे। डिमांड के मुताबिक नकली शराब पर होलोग्राम, ढक्कन, लेबल आदि लगाकर इलाके में सप्लाई करते थे।
छः बारह दो हज़ार बीस को समय लगभग रात्रि में दो बजकर पैंतीस मिनट पर थाना simbhaoli की पुलिस जो है भ्रमणशील व चेकिंग के लिए रवाना थी। और इस दौरान मुखबिर द्वारा सूचना दी गई। इस सूचना मुखबिर की सूचना पर थाना simbhaoli की पुलिस टीम व स्वाट टीम प्रथम हापुड़ द्वारा चेकिंग के दौरान हरौरा नहर पुल से एक अभियुक्त सौरभ कुमार सनाफ चमन सिंह निवासी त्रिलोक बिहार कॉलोनी कस्बा व थाना स्याना जनपद बुलंदशहर को <clears throat> 36 बोतल अवैध अंग्रेजी शराब व भारी मात्रा में अवैध व अपमिश्रित शराब बनाने का सामान के साथ व एक कार बोलेरो नंबर जिसका नंबर है यूपी चौदह डीएम अड़तालीस तैंतीस के साथ गिरफ्तार किया गया। इसके तीन अन्य साथी मौके का फ़ायदा उठाकर भाग गए, जिसके संबंध में थाना simbhaoli में मुकदमा अपराध संख्या तीन सौ छिहत्तर बटा बीस व धारा चार सौ बीस, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर, दो सौ बहत्तर, दो सौ तिहत्तर I P C व साठ आब्लिक बासठ आब्लिक बहत्तर आबकारी अधिनियम पंजीकृत कर विधिक कार्रवाई की जा रही है। साथ ही अभियुक्त को जेल भेजा जा रहा है और फरार अभियुक्तों के लिए टीम का गठन कर शीघ्र गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं।